हाँ जी आ जाएगे 1180-500 कर दिया है मुसकान ने भी बता दिया कि करना है कर दिया है स्वरे ने बोला सरी आएगा कर दिया अब पहले ये वाले कुश्चन बताइए सामने आपको विज्वल है और साथ के साथ हर बच्चों को क्लियर होना चीए करें आप सर्फ पूर के में दिख रहा है पूर के तो रेजुलेशन भी नहीं है सेवंट पिंटी का ही है कि आप सबसे पहले वही हैडिंग डाल ले सर प्राइम कॉस्ट इस राइटिंग बड़ी खराब हो गई है मेरे दीरे-दीरे क्या चक्र है इस से लिखते हैं प्राइम कॉस्ट मज़ा ही नहीं आ रहा है लिखने में प्राइम कॉस्ट अब इसमें चेक कर लेते हैं क्या डबलू आईपी है नहीं है इसके बाद आ जाएगा नेट अब इसके बाद एड्मिन है इसमें cost of production फिर cost of goods sold फिर इसके बाद cost of sale पर last में sale चलो जी heading बना के तयार अब question पढ़ते जाएंगे और करते जाएंगे पहले कहता है raw material manufacturing पच्पन सो रुपए raw material use double five double zero इसके बाद material use in packing material अब देखो यह packing material बड़ा serious है question mark रहता है तो इस पर हम focus करेंगे ठीक है न packing material क्या है नहीं है वो चीज जब ही हम देख लेंगे आगे बढ़ते हैं packing material देखो packing दो जगे हो सकता है factory में भी हो सकता है और selling and distribution में भी हो सकता है दो जगा packaging हो सकता है factory के अंदर packaging हो सकता है और selling and distribution में factory के अंदर कब होगा जब बड़े-बड़े cartoons में pack होंगे न तो factory में होगा अब छोटे-छोटे packets customer को deliver करेंगे तो selling and distribution में तो इस पर अभी देख लेंगे ठीक है material use in the selling product तो selling product के लिए material आपको बता रहा है material use in the factory तो selling product वाला कहा जाएगा selling and distribution में factory वाला आएगा factory cost में और material use in office वाला किस में आएगा बताओ admin वाले में आजाएगा labor required production production यहाँ पर आजाएगा labor production labor कितने का है सर 1000 का मैं साथ के साथ लेके ही ना चलू तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ factory factory overhead और इधर ले लेते हैं note note number one और इसके लिए देखो working note number one क्या क्या दे रखा है packing दे रखा है मैं यहीं ले रहा हूँ packing material material एक हजार factory का चल रहा हूँ है material use in selling product तो selling and distribution note number two note number two में ले ले लेते हैं किसका admin का admin expense note number three क्या ले ले note number three में सर selling and distribution ठीक है अब लिखते जाएंगे बाद में इखटा कर देंगे material use in selling did so material कितने का 150 का material use selling हो गया यह material use in the factory factory में कितना है 150 इसके बाद material use in the office 75 है material use in the okay 75 75 material use in the admin यानि office में material use office 125 लेबर रिक्वाइड फूर सूपर वीजन आफ दा मैनेजमेंट फॉर फेक्टरी तो यहीं आएगा लेबर कितना लेबर है हमारा 200 रुपेर इसके बाद expense direct factory direct expensive factory इसने बोल दिया फेक्टरी से रिलेटेड है कितने रुपे 500 expense indirect factory आप देखो direct और indirect बोल रहा है तो आपको ध्यान रखना होगा जो direct वाला पार्ट होता है न वो यहां आ जाएगा यहां आ जाएगा क्योंकि दोनों दे दिया direct कितने का है सर 500 और indirect आपका expense that is हमारा 100 इसके बाद expense office कितने रुपे 125 depreciation office building depreciation कितने 75 depreciation factory तो factory यहां जाएगा depreciation कितने 175 इसके बाद selling expense है 350 का selling expense इसके बाद freight on the material freight किराया material खरीदने में कितने 500 advertisement है कहां जाएगा selling में कितने 125 यहां तक किसी को डाउट अब यहां तक दो material हो गए एक material यहां पर अलग से बोल रहा था packing material है और material use तो packing वाला मैंने यहां मान लिया है although यह direct भी हो सकता है यह direct होता है यह exemption लेके चलना पड़ता है अब यह सब खर्चे हम एक साथ लिख लेंगे पहले यहां तक देख लिजिए मैंने यह वाला पूरा का पूरा पार्ट आपका cover कर लिया है इसमें कोई doubt है तो बताईए फिर हम आगे बढ़ा जाए इसमें कोई opening stock closing stock नहीं है बिल्कुल सीधा साधा question है यह सर अगर दोनों नहीं दिया हो तो दोनों किसकी बात कर रहे हैं आपका आप मेंसे किसी ने भी book नहीं लिया ना ले लो भाई book जल्देर दी पहले तो market में book नहीं था अब तो book भी आ गया अगर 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 चला जायागी सर्थ अच्छा टोटल करके बता रहे हैं आप वह तो करी लेंगे पहले आप बताईए यहां तक किसी बच्चे को कोई डाउट इसको थोड़ा colorful कर दिया जाए यह थोड़ा नोट नमबर टूना मुझे मिक्सी मिक्सी लग रहा है इसको कर लेते हैं हम यह कर अब ठीक है अब ठीक है चलिए सर्थ पच्पन सो एक हजार पान सो और पान सो एक बच्चे ने बताए 75 और जो बच्चे ने बताए वही मैंने लिख दिया इसके बाद 1075 200 100 175 यह आगया 1550 तो यहां भी लिख दिया मैंने 1550 प्लस पच्चतर सो यह आगया 9050 इसके बाद आएगा सर हमारा एड्मिन एड्मिन एक्स्पेंस सर एड्मिन एक्स्पेंस कितना 125 125 75 तीन सो पच्चेस तीन सो पच्चेस यह आगया कॉस्ट और प्रडक्शन इसके बाद यह आजाते हैं 150 तीन सो पच्चास एक्सो पच्चेस छेसो पच्चेस यह आगया सर हमारा यह तो आएगा नहीं कुछ भी यह तो जीरो रहेगा तो यह आगया 9 375 यहाएगा सेलिंग एंड डिस्टिबिशन तैस कितने आगया सेलिंग डिस्टिबिशन छेसो पच्चेस तो यह दस अजार अब लास में पढ़ लेते हैं क्या कहता है अज्यूम डैट अल पॉड़क्ट मेनिफेक्चर आर सोल्ड सब कुछ बीच दिया गया सेलिंग प्राइज अप्टेंड 25 परसेंट अन सेलिंग प्राइज तो बोला गया भाईया जो भी सेलिंग प्राइज है उसका 25 परसेंट ल कहता है हम यह मान के चल रहे हैं सारा का सारा प्राइज बिख चुका है वट सुट वी दर श्यूड दर सेलिंग प्राइज क्या होगा अबJean अब को ओटैं अब प्रॉक्ज हमेशा कमाते हैं 25 पर्सेंट ओन सेलिंग प्राइज क्या होगा यह प्रॉफिट कितना हो गहरी एश्वरे ने सारा जवाब भी दे दिया 1550 मैंने सही लिखा हैं बिल्कुल सही बताओ दिमाग लगाओ मैंने पूछा क्या है आप बोल रहे इंटरनेशनल बिजनस का कॉर्स कब आएगा 13,333 बच्चे ने बताया 13,333 तो चलिए एक बार समझ लेते हैं के सैलिंग एक्सपेंस क्या है एक बार समझ लेते हैं यह हर बार बताता हूं इस बार फिर बताएंगे और आगे फिर आपको हेल्प मिलेगा इससे देखो कुछ एक पार्ट से ऐसे होते हैं न अब ध्यान से समझेगा देखो मेरे कुछ एक्जामपल ध्यान से देखना एक्जामपल क्या एक्जामपल है सर्थ एक्जामपल नंबर वन माल लेते हैं हमारा सेल्स है सपोज करो सो रुपए और जीपी मैंने दिया 20% कुश्चन मेरा है कि आप मुझे कॉस्ट बताओ कुश्चन इस कॉस्ट बताओ और अनधर कुश्चन आप मुझे प्रॉफिट बताओ कितना होगा तो सिंपल सा एक फार्मेट होता है सेल्स हमेशा हमारा होता है सेल्स इस इकल टू कॉस्ट प्लस में ग्रॉस प्रॉफिट कहलो या प्रॉफिट कहलो यही होता है हमेशा सर सेल्स दे रखा है सेल्स के निचे सेल्स रखा सर कॉस्ट दे रखा है नहीं दे रखा सर एक्स रखा सर जीपी जो कहता है जब कुछ भी ना बोला जाए तो हमेशा किस पे माना जाएगा सर सेल्स पे तो सेल्स पे 20% है तो यह हो गया 20 तो इस तरीके से हमें profit तो पता ही चल गया तो सर एक्स का value find करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा यानि हमें कॉस्ट पता चल गया कॉस्ट कितना हो गया हमारा यहां पर आंसर दिखा जाए तो कॉस्ट हो गया हमारा एटी और profit अगर मैं आप से पूछू तो सर प्रॉफिट कितना होगा 20 पहले यह बात समझ में आई यह नहीं आई जल्दी बताईए यह बात एक चीज में बदलूँ गा इसमें देखो मैंने copy किया है आपके सामने किया है मैंने copy किया है मैंने कहा मैंने कहा GP on cost और वो भी 20 % हटाओ सब कुछ सेम क्या हमारा answer सेम रहेगा यह बदल जाएगा आनसर सेम रहे गा या बदल जाएगा अब देखिए formula क्या कहता है sir formula क्या कहता है same formula लगेगा चाहे question कोई भी हो formula तो sir जी same ही लगेगा ये लो देखो आपके सामने copy कर के दीखा दिया ये formula इसके निचे sales पता है क्या बिनकूल पता cost पता है नहीं पता GP किसके उपर है GP किसके उपर cost पे तो अब पता है कैसे निकलेगा GP 20% है तो x by 5 हो जाएगा Sir कैसे आया है यह x by 5 करके दिखाते हैं यानि x आपका cost 20% 20 by 100 इसका मतलब Sir बना किया 100 is equal to x plus में x by 5 अब जब आप इसको solve करेंगे तो क्या हो जाएगा 6 x by 5 5 से multiply कर दोगे 500 is equal to 6 x तो अगर हम x ती value solve करें तो 500 divided by 6 यानि आपका x is equal to आजाएगा 83 अगर x 83 है तो इसका 20% आजाएगा हमारा profit जो आजाएगा Sir अगर हम profit पूछें तो आप simple minus plus करके निकाली सकते हो तो 17 आजाएगा अपका लगबग लगबग point में आ रहा है तो देखेंगा question exactly same है फरक ये हुआ ये जो GP था ये किस के उपर था और हमें दे भी क्या रखा था तो direct हो गया यहाँ पर क्या दे रखा है sales और GP किस पर है cost तो हमें पूरा x letter के इस तरह के से find करना पड़ेगा sir वीडियो फ्रीज मेरे पास तो clear है दो तीन बच्चे कह रहे हैं हमारे वीडियो फ्रीज हो लिए पता दीजे फिर रीप्रेस मार दिये बस पंदरा बीस तारी तो सारा application चेंज ही हो जाएगा आपका अप्डेट हो जाएगा फिर बहुत सारे features उसमें add होगे आपके applications में बादा नेसेसरी के feature हट जाएंगे लुक रही है वीडियो लुक रही है वीडियो लुक रिपीट कर देते हैं देखिए एक्जामपल लंबर वन में देखिए क्या था हमें sales गीवन था sales किपने गीवन था 100 GP क्या था हमारा 20% कुछ भी नहीं जोला कि GP किस पर हमेशा किस पर मानेंगे हमें निकालना क्या था सर हमें निकालना था यहां पर कॉस्चंस के अंदर देखा जाए तो हमें निकालना यहां पर कॉस्ट और क्या निकालना है profit sales का हमेशा एक जोग equation बनता है वो हमेशा equation यह बनता है equation क्या बनता है हमारा sales is equal to cost प्लस में GP अब sales is equal to cost प्लस में GP equation बनता है sales के नीचे sales रख दिया हमारा sales 100 था काउसट के निचे नहीं पदा एस लग दिया उसके ऊपर निकल गया है तरीके से एक्सका वैल्यू हमने इसको सौड करा तो यह आ गया हमने क्या करा आप से यहां रख़ा रहा है और अब यह वाला जो क्विशन देखोंगे शेक्ली सेहीं है यहां यहां चेंज क्या करा है चीपी और क्या कर दिया हमने कॉस्ट पे कर दिया तो क्या हुआ है तो इस एक्वेशन को सौल गरें के हमने आगे जाके प्रॉफिट निकाला है इस दो और करा हुआ हूं फिर हम पीछे पूशन पर आएंगे यानि इतना समझ में आता है कि अगर जो हमें दे रख्थ है और जीपी उसकी बाक में तो आ जाएगा और अगर अगर हमें कुछ रख्था है जैसे बे वी कॉश्ट की बाद कर रहे है तो आको अपर एक्स लेट करता है तरीके से करना पड़ेगा ठीक है अब कह रहे हैं बच्छा वीडियो रुक रही है हिना का कहना है और बच्छा बता ले जिस पर वीडियो रुक रही है तो फिर मैं प्री जाइन करा दू पट्टाफट से एक बार दुबारा लॉग आउट करके क्योंकि अभी कॉंसेप्ट अब चलना है इस नौट लियर कभी कुछ और भी कुछ वाइस आप पड़ाओ सर वोइस चलियो और चेक माइक चेक अब देखें साइद वोइस भी ठीक हो गई हो ओल क्लियर ओल क्लियर ठीक है वीडियो ब्लर आ रही है ना तो आप एक काम कर सकते हो ना आपके पास सेटिंग का ऑप्शन होगा सेटिंग में जाके आप एक पर मेगापिक्सल मतलब के वह बढ़ा दो आप रेजुलिशन बढ़ा दो 720 कर दो ओल क्लियर ओके चलिए दो पॉइंट अब तीसरा एक्जामपल लो लेते हैं तीसरा माल लेते हैं हमने बताया आपको कॉस्ट बता दिया इस बार ध्यान दे ना मैंने कॉस्ट बता दिया 100 और मैंने कहा जीपी अन कॉस्ट जीपी अन कॉस्ट 20 आप मुझे बताओ सेल्स कितना होगा और आप मुझे बताओ प्रॉफिट कितना होगा तो ऐसे सिच्वेशन और फॉर्मूला क्या लगाओगे सर कुछ भी हो फॉर्मूले तो सबका एक ही लगना है फॉर्मूला तो एक ही लगना है सर्थ फॉर्मूला यही लगना है सेल्स दे रखा है कि आप सेल्स को एक्स मान लेंगे कॉस दे रखा है जी 100 रुपए जी पी किस पर कॉस पर तो प्लस 20 रुपए तो हमारा एक्स की वेल्यू निकल के आगया कितना 120 रुपए तो सर्थ अगर मैंने आप से पूछा सेल्स एक्स आया तो कितना आगया 120 रुपए सर अगर प्रॉफिट पूछू तो प्रॉफिट अफ़ट से जवाब दे दोगे सर प्रॉफिट आगया 20 रुपए किसी को इस वाले पॉइंट में डाउट अगर मैं यही सेम कोश्चन लूँ और वहां पर बस एक पॉइंट चेंज कर दू सर क्या चेंज करोगे सर जहां मैंने जीपी उन कॉस्ट लिखा है वहां पर मैं क्या लिख दू सर वहां पर लिखना जुछ औन Azra जुफ क्या जवाब आएगा क्या अंसर सीम रहेगा दूर नहीं रहेगा से बोथ क्विचिए अब देखो एक्विश्च है अप इक्विश्च मिश्च देखो कि बिल्कुल सेम आंसर नहीं रहेगा सर सेल्स पता है नहीं X, cost पता है जी 100, GP किसके उपर है, sales पे तो X by 5 हो जाएगा न इसको इधर लेके जाओगे तो X minus में X by 5 is equal to 100 अगर solve करें इसको तो क्या जाएगा, 4X divided by 5 तो X is equal to 500 divided by 4 तो कितने आगए 125 तो sales कितने निकल के आए, साहाब 125, sir cost कितने निकल के जी पी कितने निकल के आए अगर आपका sales 125 का है, 100 का तो 25 निकल गया जी पी, सवज़ मैं अंजली का कहना है, sir proper format दिखा दो यह तो मैं अपने example करा रहा हूँ format first class में मैंने बनाया हुआ है, वो आप देख सकते हो अभी दिखा दूँआ मैं अब इस question को देखिए यह क्या रख था है, मुझे जवाब दीजिए यह क्या है हमारा यह क्या है हमारा और GP किस पे है GP किस पे है sales पे, कुछ बच्चे हमें जवाब दे रहे थे, तो यहाँ पे कैसे निकाला जाएगा यहाँ पे very simple निकाला जाएगा वही formula रख लूँ sales is equal to cost plus GP sales कितना है, नहीं पता cost पता चल गिया था, कितना निकाले था अपने cost सर, 10,000 cost कितने निकाले थे, 10,000 GP कितना था, 25% of sales तो x by 4 इधर ले जाओगे तो x by 4 तो x by x minus में x by 4 is equal to 10,000 अब solve करोगे तो 4 x 3 x divided by 4 is equal to 10,000 4 से multiply करो, 3 से divide कर दो तो यह हो जाएगा हमारा 40,000 divided by 3 तो एक बच्चे ने मुझे answer भी दिया था infect और यह first semester में बताया हुआ है 13,333 13,333 रुपए आएगा इसका answer जो कि sales होगा तो sir sales आएगा 13,333 profit होगा sir profit होगा 3,333 profit होगा 3,300 इसका एक shortcut भी है हमेशा याद रखिएगा मैं लिख देता हूं कुछ एक percentage direct निकालना आसान था अगर इसी question में कहता ना के भाई आप profit on selling price नहीं है cost के उपर है तो simple निकाल देते हम इसके उपर ही 25% जो कि होता हमारा पच्चिस सो और पूरा answer आ जाता 12,500 जो बहुत बच्चों ने जवाब दिया भी था लेकिन क्यूंकि हमें cost पता है और profit किसके उपर है sales पे तो उसके हिसाब से हमारा यह answer change हो गया आपको यह direct इतना लंबा भी नहीं करना direct भी कर सकते हो simple सी बात याद रखना cost और sales अगर दोनों differ हो जाए तो उसके अंदर अगर cost के उपर हमारा 20% है तो याद रखना sales पे 16% होगा 16.66 16.66666% होगा जिसको हम एक बटा 6 भी कहते हैं cost पे 25% हुआ तो sales पे 20% होगा cost पे अगर हमारा 33.3333% हुआ इसके उपर 25% होगा इनी में से question पूछा जाता है cost पे 50% हुआ तो यहां 33.333% होगा cost पे 66.6666% हुआ तो यहां पे 50% होगा यह कुछ एक criteria है जो कि हमेशा याद रखोगे और इसी में से पूछा जाता है सर यह समझ में नहीं आया एक बार apply करके दिखा दो चलिए जी apply करके दिखा देते हैं अब यह आपको पता चल जाएगा apply करके दिखाए यह तब ही applicable होगा जब हमारा cost और sales दोनों क्या रहेगा अलग-अलग रहेगा अब मेरे वाले example पे देखो यहां पे देखो 16% तो 16% निकाला था हमने तो आप यहां पे उत आंसर को देख सकते हो देखो इसका आंसर भी हमारा 16-17 रुपए आ गया यहां पे देखते हैं सर यहां पे तो नहीं है यहां cost और sales पे कितने percent है 20 अगर sales पे 20 है तो cost पे percentage जानना चाहते है तो sales पे अगर 20 है तो cost पे कितना होगा 25 तो इसलिए यहां पे आंसर देखोगे सीधा 25 यह short का ठीक रखता है वही आता है बागी आप excellent का रखे करो कभी गलती के chances नहीं होंगे सेम बताओ यहां पे क्या था यहां पे sales पे कितना था 25 तो हमें cost पे जानना पड़ेगा सर तो cost पे कितना होगा cost पे कितना होगा cost पे 33.333 तो इसलिए हमारा आंसर यहां पे देखो कितना आया 33.33 add करने के बाद आगया यह Sir again repeat कर दो video fridge हो गई पहले यहां तक देखो आगे नहीं बढ़ रहे यहीं तक देखो आप पहले और फिर आपके डाउट्स लेते हैं